सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और नए वीडियो की अपडेट तुरंत पाने के लिए दबाइए बेल आइकन। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Rounding Bottom के विषय में। Rounding Bottom Chart Pattern का ही एक रूप है। Rounding bottom chart pattern chart में अंग्रेजी शब्द यू की तरह दिखाई देता है। Rounding Bottom को Saucer Bottom भी कहते हैं क्योंकि यह चार्ट में तश्तरी मतलब कि प्लेट के जैसा दिखाई देता है। Rounding Bottom Chart Pattern मंदी के ट्रेंड में आने वाला बुलिश reversal Chart Pattern है, मतलब कि बाजार में जो मंदी का ट्रेंड चल रहा है वो अब समाप्त हो चुका है और अब तेजी की शुरुआत होने वाली है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप Rounding Bottom के विषय में कुछ महत्वपूर्ण बातें समझ लें। दोस्तों, Rounding Bottom लंबे समय का Chart Pattern है। इसकी मदद से आप इंट्राडे, शॉर्ट टर्म या मीडियम टर्म की ट्रेडिंग नहीं कर सकते हैं। ये समझ लीजिए कि इसका उपयोग ट्रेडिंग के लिए नहीं किया जा सकता है। इसका उपयोग केवल और केवल लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए किया जाता है, मतलब कि लंबे समय के निवेश के लिए। इस Chart Pattern को पूरा बनने में कम से कम 10 से 20 वर्ष लग जाते हैं और इससे ज़्यादा समय भी लग सकता है। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं कि Rounding Bottom Chart Pattern कैसे बनता है और इसके बनते समय हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है। दोस्तों, Rounding Bottom के अलावा बाकी सभी Chart Pattern केवल दो ट्रेंड से बनते हैं, अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड। लेकिन Rounding Bottom में तीनों ट्रेंड होते हैं, अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड और साइडवेज ट्रेंड। और इन तीनों ट्रेंड के पूरा होने के बाद rounding bottom chart pattern complete होता है। दोस्तों, चार्ट में हम देखते हैं कि बाजार में लंबा मंदी का ट्रेंड चल रहा है। यह गिरावट की चाल बहुत ही धीमी होती है। यह गिरावट लगातार कुछ वर्षों तक चलती रहती है। बीच में कभी-कभी हल्का सा तेजी का माहौल बन सकता है, लेकिन प्राइमरी ट्रेंड हमेशा मंदी का ही रहेगा। इसके बाद बाजार में मंदी का ट्रेंड रुक जाता है और प्राइस एक बॉटम बना लेता है और इसी बॉटम के बाद बाजार लंबे साइडवेज ट्रेंड की ओर बढ़ने लगता है। यह साइडवेज ट्रेंड कितने समय तक चलेगा यह कोई नहीं बता सकता है। यह साइडवेज ट्रेंड कई वर्षों तक चल सकता है और जब साइडवेज ट्रेंड बाजार में चलता है तब volume नहीं के बराबर होता है। इसके बाद जब साइडवेज ट्रेंड खत्म होता है तो बाजार में लंबा तेजी का ट्रेंड शुरू होता है। तब प्राइस उसी गति से ऊपर की ओर बढ़ता है जिस गति से बाजार में मंदी का ट्रेंड चल रहा था। अगर तेजी की चाल बहुत अधिक तेज है तो इस पैटर्न को वैध नहीं माना जाएगा। तेजी के ट्रेंड के साथ volume भी बढ़ने लगता है। दोस्तों, इस पैटर्न में volume का शेप Chart Pattern के शेप के जैसा होता है। पैटर्न की शुरुआत में अधिक, बीच में कम और जब बढ़त चालू होती है तो फिर volume भी बढ़ने लगता है। यह लंबी अवधि का Chart Pattern है जिसके कारण volume की कोई बहुत अधिक अहमियत तो नहीं होती है, लेकिन फिर भी अगर volume का सपोर्ट मिले तो इसे बहुत अच्छा माना जाएगा।
दोस्तों, इस पैटर्न को चार्ट में देखने के लिए आप वीकली या मंथली चार्ट का उपयोग करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। इससे Rounding Bottom Chart Pattern आपको अच्छी तरह से दिखाई देगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं कि Rounding Bottom के साथ हम खरीदारी कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि यह लंबे समय का Chart Pattern है तो इसका उपयोग केवल और केवल बाजार में निवेश के लिए किया जाता है। तो इसके साथ आपको रिस्क रिवार्ड रेशियो और स्टॉप लॉस थ्योरी का उपयोग नहीं करना है। अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि Rounding Bottom के साथ हम खरीदारी कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको चार्ट में Rounding Bottom का फॉर्मेशन बनते हुए दिखाई दे रहा है तो आपको इसमें खरीदी करने के लिए यह देखना है कि जहां से मंदी का ट्रेंड शुरू हुआ है, इसे हम नाम देते हैं पॉइंट ए, और जहां पर इस पैटर्न का लोवेस्ट बॉटम या कहें कि लोवेस्ट लो बनता है, इसे हम नाम देते हैं पॉइंट बी। अब पॉइंट ए से पॉइंट बी के बीच को हम 100% मंदी का जोन मानते हैं। जब इस पैटर्न में तेजी का ट्रेंड शुरू हो तब प्राइस पॉइंट बी से मतलब कि लोवेस्ट लो से 30% ऊपर चली जाए तो हमें खरीदारी करने का संकेत मिलता है। यह 30% मंदी के जोन 100% की तुलना में होना चाहिए। इसके बाद आखिरी पॉइंट यह है कि हमें प्रॉफिट बुक कहां पर करना है। प्रॉफिट बुक करने के लिए आपको यह देखना है कि जब प्राइस पॉइंट ए को टच कर ले तो आपको तुरंत प्रॉफिट बुक करना है। यहाँ पर पॉइंट ए हमारा टारगेट होगा। इसके बाद अगर प्राइस पॉइंट ए के ऊपर क्लोजिंग दे दे तब पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का जो डिफरेंस है वो ऊपर की ओर हमारा सेकंड टारगेट होगा, लेकिन यह सेकंड टारगेट थोड़ा सा रिस्की होता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से हम Rounding Bottom के साथ खरीदारी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम चार्ट में Rounding Bottom Chart Pattern को समझ लेते हैं कि Rounding Bottom Chart Pattern के साथ हम खरीदारी कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आप अपने चार्टिंग सॉफ्टवेयर में जाइए और चार्ट को खोल लीजिए। इसके बाद आपको जिस भी टाइम फ्रेम में Rounding Bottom का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा हो, आप उस टाइम फ्रेम को खोल लीजिए। जैसा कि मुझे यहाँ पर मंथली चार्ट में Rounding Bottom का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है, तो मैंने मंथली चार्ट को खोल रखा है। अब हमें इसमें खरीदारी करने के लिए यह देखना है कि जब प्राइस मंदी के ट्रेंड से 30% ऊपर निकल जाए तो हमें खरीदारी करना है। तो यहाँ से हमारा मंदी का ट्रेंड शुरू हुआ है और ये रहा हमारे मंदी के ट्रेंड का लोएस्ट लो। अब आप एक और बात यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर इस पैटर्न को बनने में कितने साल लगे हैं। तो अब आप यहाँ पर देखिए कि सन 1980 में यह पैटर्न बनना शुरू हुआ था, तो यह पैटर्न कंप्लीट हुआ है सन 2011 में, मतलब कि पूरे 31 साल लग गए इस पैटर्न को बनने में। तो अब हमें इसमें खरीदी करने के लिए यह देखना है कि लोवेस्ट बॉटम से जब प्राइस 30% तक ऊपर पहुंच जाए तो हमें खरीदारी करना है। तो अब यहाँ पर सवाल उठता है कि हमें ये कैसे पता चले कि प्राइस 30% तक ऊपर जा चुका है। तो इसके लिए आपको फिबोनाची रिट्रेसमेंट की सहायता लेनी पड़ेगी। तो अब हम पॉइंट ए से पॉइंट बी तक फिबोनाची रिट्रेसमेंट को खींच देते हैं। तो अब यहाँ पर देखेंगे कि इस जगह पर प्राइस 30% तक ऊपर आ चुका है, तो हमें इस जगह पर निवेश करना है। अगर आप इस जगह पर निवेश करते हैं तो यहाँ पर निवेश का सन है 2008। तो अब आखिरी पॉइंट यह है कि हमें प्रॉफिट बुक कहाँ पर करना है। तो प्रॉफिट बुक करने के लिए आपको यह देखना है कि जब प्राइस पॉइंट ए को टच कर दे तो हमें प्रॉफिट बुक करना है। तो अब आप यहाँ पर देखिए कि ये रहा हमारा पॉइंट ए, लेकिन यहाँ पर प्राइस ने पॉइंट ए को टच नहीं किया है। तो इस स्थिति में आपको थोड़ी सी समझदारी दिखानी है और जब अगर प्राइस यहाँ से रिटर्न आना शुरू हो जाए तो आपको अपने निवेश का प्रॉफिट बुक करना है। तो दोस्तों, इस प्रकार से हम Rounding Bottom के साथ निवेश कर सकते हैं और मुनाफा कमा सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी Rounding Bottom के विषय में संपूर्ण जानकारी। उम्मीद है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आपके दिमाग में है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। गुड बाय, धन्यवाद।